Hello investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में यहाँ पे हम लोग बात करेंगे DOLAT ALGOTECH के बारे में। यहाँ पे कंपनी एक स्मॉल कैप कंपनी है और यहाँ पे अगर बिजनेस देखोगे तो यहाँ पे सिक्योरिटी एंड ब्रोकिंग बिजनेस के अंदर है, स्पेशली यहाँ पे क्लियरिंग मेंबर है एनएसई का। क्लियरिंग मेंबर मतलब यहाँ पे जब आप फ्यूचर ट्रेड करते हो तो वहाँ पे क्लियरिंग प्रोसेस होता है, जिसके अंदर अगर मान लो दो परसेंट ट्रेड कर रहे हैं और पर्सन सेकंड के पास अगर उसको लॉस हो रहा है और उसके पास कैपिटल नहीं है तो वो क्लियर होता है, वहाँ पे उसका अमाउंट क्लियर किया जाता है कि अगर उसके पास और कैपिटल नहीं है तो और फर्दर यहाँ पे ट्रेड पे ये नहीं बैठ सकता है। अदरवाइज जिसको प्रॉफिट हो रहा है उसको कैश नहीं मिल पाएगा जब ट्रेड स्क्वायर ऑफ होगी तो, तो उसको क्लियरिंग मेंबर कहते हैं। यहाँ पे क्लियरिंग हाउसेस होते हैं। अब यहाँ पे फिलहाल स्टॉक की पी देखोगे तो 9.80 की देखने के लिए मिल रही है। सेल्स ग्रोथ 18.2 मतलब 18.2। प्रॉफिट कभी-कभी ज़्यादा हिंदी बोलने लगते हैं तो अगर नहीं समझ में आया करे तो बता दिया करो। अब यहाँ पे 18.2 की यहाँ पे आपको सेल्स ग्रोथ देखने के लिए मिल रही है। प्रॉफिट ग्रोथ माइनस फोर्टी थ्री परसेंट की यहाँ पे है। वो नीचे चल के देखेंगे कि इसका पर्टिकुलर रीजन क्या है। नेट प्रॉफिट मार्जिन 75% की है यहाँ पे। नीचे आओगे तो प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर सेल्स के अंदर देखा जाए तो सेल्स में 2022 के बाद से थोड़ा सा यहाँ पे ड्रॉप देखने के लिए मिल रहा है यहाँ पे, और इसी के चलते यहाँ पे थोड़ा सा लॉस आया है। अच्छा, 3 साल का अगर देखोगे तो 3 साल पे यहाँ पे आपको सेल्स पॉजिटिव भले ही नजर आ रही है, बट यहाँ पे ओवरऑल अगर चेक किया जाए तो यहाँ पे ईयर ऑन ईयर थोड़ा सा यहाँ पे लॉस है, और यहाँ पे ट्रेलिंग 12 मंथ पे भी थोड़ा सा अगर देखोगे लॉस नहीं है, मतलब लॉस ऑफ मोमेंटम है। यहाँ पे सेल्स का फिगर कम हो रहा है और साथ ही साथ नेट प्रॉफिट का भी फिगर थोड़ा सा कम हो रहा है। नीचे आएंगे यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न में प्रमोटर्स की होल्डिंग 74% पे है। एफ आई की कोई बहुत मेजर होल्डिंग नहीं है क्योंकि मार्केट कैप कंपनी की बहुत छोटी है। पब्लिक की होल्डिंग देखोगे तो यहाँ पे 25% के आसपास की है। अब चार्ट्स पे आएंगे तो चार्ट्स पे यहाँ पे इन वाले लेवल से थोड़ा सा आपको एक बार को लगेगा कि breakout देने की कोशिश कर रही है, लेकिन यहाँ पे 200 EMA और साथ ही साथ एक रेजिस्टेंस से यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया है इसने, मतलब एक रेजिस्टेंस लेवल है, यहाँ से रिजेक्शन लेते नजर आ रही है। फिलहाल अगर यहाँ पे 52 वाले लेवल को ब्रेक करती है तो एक थोड़ा बहुत हम लोग को ट्रेड देखने के लिए मिल सकती है। और जो कंपनी थोड़ी सी वॉलेटाइल है और वॉलेटाइल होने के साथ साथ यहाँ पे कंपनी के फिगर्स भी थोड़े से वीक नजर आ रहे हैं। तो अगर यहाँ पे आप लोग ट्रेड करोगे बेसिकली तो यहाँ पे आप लोग को थोड़ा सा स्टॉक, एक बार यहाँ पे स्टॉक की पी देख लें हम लोग। स्टॉक की पी 22% के आसपास की है, जो कि थोड़ा सा हमें ज़्यादा लग रही है compare to sales and profit growth. तो यहाँ पे टारगेट्स हम लोग थोड़े छोटे रखेंगे। यहाँ पे एन वाले लेवल्स का पहला टारगेट ले सकते हैं 64 वाले लेवल्स का, और फिर उसके बाद यहाँ पे एन वाले लेवल्स का भी टारगेट लिया जा सकता है। पर उसके लिए कंपनी को थोड़ा सा पहले प्रिपेयर होना पड़ेगा और वॉल्यूम के स्पाउट्स नजर आए उसके बाद breakout देता है तब बाय करेंगे। अभी इस सिंगल वॉल्यूम के स्पाउट पर हम लोग बाय नहीं कर सकते क्योंकि ये बहुत अकेला वॉल्यूम सपोर्ट नहीं कर सकता है पूरी चीज़ को। यहाँ पे कम से कम और वॉल्यूम आए बाइंग के साथ साथ, उसके बाद breakout दे तब हम लोग बाइंग करेंगे और ये दो टारगेट ले सकते हैं। अभी मेरे तरफ से यहाँ पे बाइंग नहीं होगी क्योंकि यहाँ पे हमें थोड़ा सा इनकम्प्लीट नजर आ रहा है चार्ट फॉर्मेशन, तो इसलिए थोड़ा सा हम वेट करना प्रेफर करेंगे और साथ ही साथ गिरते हुए नंबर्स भी हैं यहाँ पे। इसी के साथ फिलहाल अभी चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.